Good evening to all, I am Amit Maurya, welcome to Vedic IAS. Friends, इससे पहले ancient history में हमारे 5 लेक्चर कंप्लीट हो गए हैं। पर लेक्चर लगभग 30 मिनट का है, लगभग 2.5 घंटे क्लासेस अभी तक हुई है। ठीक है, ये हमारा 6th lecture होने जा रहा है। टॉपिक रहेगा हमारा हड़प्पा सभ्यता। देखो इसमें रहेगा क्या, अभी तक हमने लगभग हड़प्पा सभ्यता में कुछ टॉपिक कंप्लीट कराए हैं, वो चीज हम रिकॉल कर लेते हैं। पहला हो गया आपका कालखंड, सेकंड आपका नामकरण, विस्तार प्लस उदय। ठीक है, हड़प्पा सभ्यता में हमने कंप्लीट पोर्शन अभी इससे पहले वाले लेक्चर में कर लिया है। ठीक है, आपको मैंने फर्स्ट लेक्चर में हड़प्पा से संबंधित जो हमारा पहला लेक्चर था उसमें एक इंडेक्स आपको रेडी करवाया था। ठीक है, उसमें 4 स्टार्टिंग के पॉइंट ये थे। इसके बाद फिर हमने उसमें जो पॉइंट्स अपने नोट डाउन करे थे, मैं एक बार रिवॉल्व करवा दे रहा हूँ आप लोगों को। अर्थव्यवस्था, राजनीति, आपका समाज, संस्कृति, इनका पतन कैसे हुआ, पतन के क्या कारण रहे होंगे, सबसे लास्ट में देख लेंगे मिसलेनियस, जो हमारा कुछ अदर बचेगा। ठीक है, अब हमने आपका पहले लेक्चर में ये 4 पॉइंट्स अपने कंप्लीट किए हैं। अब हमें जो आगे देखना है वो हमारा ये पोर्शन बचा है। ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं आगे। देखो, अर्थव्यवस्था का स्वरूप, अगर हम किसी भी चीज की अर्थव्यवस्था के बारे में हम बात करते हैं तो हमें अर्थव्यवस्था में देखना क्या होता है, कुछ की पॉइंट्स होते होंगे ना, जैसे कि आप पॉलिटी में अधिकार देखते हो, लोगों को इक्वालिटी थी या नहीं, ठीक है, लोगों को कानून के जरिए न्याय मिलता था या नहीं, ठीक है, भेदभाव तो नहीं था। तो कुछ की पॉइंट्स होते हैं हर चीज में, जैसे कि आपका अर्थव्यवस्था में ले लिया हमने। अब हम किसी भी टाइम पीरियड की अर्थव्यवस्था देखते हैं तो उसमें हमें मेनली पढ़ना क्या क्या रहता है। ठीक है, तो इसमें हम देखते हैं आपका सबसे पहले रहेगा कृषि, दूसरा आपका पशुपालन, इसके अंतर्गत ही हम व्यापार भी देख लेंगे, व्यापार के बाद हम शहरीकरण देख लेंगे, शहरों का स्वरूप कैसा था। कुछ हम इसमें सिक्के देख लेंगे। हड़प्पा सभ्यता में सिक्का का तो प्रचलन नहीं था, बट कुछ मोहरे और मनके मिलते हैं हमें, वो शायद इनके ही समकक्ष रहे होंगे। क्या खासियत थी इनकी, हम अपने लेक्चर में आगे देखते हुए चलेंगे। ठीक है, कृषि रह जाता है आपका परिवहन, ये कंप्लीट चीजें हमें अर्थव्यवस्था में देखना है हड़प्पा की। तो वन बाय वन हम हर टॉपिक पे, हर पॉइंट पे बात करते हुए चलेंगे आपसे। और जो नोट्स बना रहा है, वैसे तो हम टेलीग्राम पे आप लोगों को पीडीएफ फॉर्मेट में अपने नोट्स प्रोवाइड कर देते हैं। जो अभी तक टेलीग्राम पर जुड़ा नहीं है हमसे, वो डिस्क्रिप्शन में आप चेक करना, आपको लिंक मिलेगा टेलीग्राम का, उसके माध्यम से आप हमसे जुड़ जाना, ठीक है। देखिए अब स्टार्ट करते हैं हम अपना कृषि, एग्रीकल्चर, हड़प्पाई अर्थव्यवस्था के अंतर्गत अपना कृषि। देखो हड़प्पा जैसी जो विकसित आपका सभ्यता थी, देखो सबसे फर्स्ट पॉइंट तो आप मुझे ये बताओ कि किसी भी शहर का जो है हम कल्पना बिना कृषि अधिशेष के कर सकते हैं? आप लोग जवाब दोगे नहीं, because अगर आप भी एक अच्छे खासे सिटी में रहते होंगे तो आसपास एरिया में आप देखोगे कि एग्रीकल्चर जो लैंड एरिया है काफी कम देखने को मिलता है। तो इस आधार पर बोल सकते हैं कि हम हड़प्पाई सभ्यता या कृषक अधिशेष के बिना हड़प्पा सभ्यता की कल्पना, हड़प्पा सभ्यता जैसी विकसित सभ्यता की कल्पना नहीं की जा सकती, ठीक है। साक्ष्यों के आधार पर हमें ज्ञात होता है, साक्ष्यों के आधार पर हमें जानकारी मिलती है हड़प्पाई स्थल कृषि अधिशेष से संपन्न थे। ऐसे क्या साक्ष्य प्राप्त हो गए जो हम ये बात कर रहे हैं, अब वही साक्ष्य देखेंगे। देखो सबसे पहले हम देखते हैं आपका मोहनजोदड़ो, मोहनजोदड़ो प्लस आपका हड़प्पा से हमें बड़े बड़े अन्नगार मिले हैं। अन्नागार, अन्नागार क्या होता है, जैसे कि आजकल स्टोरेज एरिया देखते होंगे हर डिस्ट्रिक्ट हर ब्लॉक में बना रहता है, जहां पर गवर्नमेंट अपना जो भी खाद्य सामग्री होती है उनको संग्रह करके रखती है कि एक विषम परिस्थितियों में उसका यूज कर सके। तो कहीं ना कहीं हड़प्पा और मोहनजोदड़ो जैसे शहरों में आपका कुछ अन्नगार मिले हैं हमें काफी बड़े स्तर पर, काफी। इससे क्या अनुमान लगाया जा रहा है कि हड़प्पाई जो वासी थे वो अन्न को स्टोर करके भी रखते थे। अब स्टोर वो तभी करके रखेंगे जब कृषि अधिशेष उनके पास, कृषि का जो उत्पादन होगा थोड़ी अधिक मात्रा पे इनके पास रहेगा, ठीक है। इसके अलावा हम देखते हैं आपका हड़प्पा से हमें गेहूं के साक्ष्य मिलते हैं, बनावली से आपका जौ के साक्ष्य मिल रहे हैं, प्लस लोथल से आपको चावल के साक्ष्य भी प्राप्त होते हैं। तो सहज अनुमान लगाया जा रहा है कि भाई हड़प्पा सभ्यता में कृषि अपनी काफी अच्छी स्थिति में थी। ठीक है, इसके अलावा हम देखते हैं आपका कालीबंगा आपका राजस्थान में पड़ता है। कालीबंगा से हल रेखा के साक्ष्य मिलते हैं हमें। ठीक है, इसके अलावा जैसे सपोज करो अब कृषि हो रही है तो फिर हम उसके अलावा देखते हैं कि जो इनका साधन रहा होगा सिंचाई का, वो वर्षा प्लस बाढ़ आधारित। बाढ़ होती है कि हम किसी चीज को स्टोर करते हैं, सपोज करो वर्षा का जल धरती पर गिरा, ठीक है, उनको गड्ढों तालाबों में एक तरह से स्टोर करके रखना ताकि हम आगे अपने यूज के टाइम पे उस पानी को रीयूज कर सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा हम देखते हैं धोलावीरा। धोलावीरा आपका गुजरात में स्थित, कच्छ की खाड़ी में स्थित स्थल है, हड़प्पा स्थल। धोलावीरा से हमें उन्नत जल प्रबंधन जलाशय का ज्ञान होता है। तो कृषि के अंतर्गत ये सारी चीजें आ जाती हैं कि आपका हड़प्पा के अंतर्गत जो भी हमें कृषि साक्ष्य प्राप्त हो रहे हैं वो कहाँ कहाँ प्राप्त हो रहे हैं, अन्नगार कहाँ प्राप्त हो रहे हैं, सिंचाई की क्या व्यवस्था थी, ये हमने कंप्लीट इस चीज में देख लिया। इसके अलावा हमें आपका सुरतगुई, हमें कुछ नहरों के भी साक्ष्य मिलते हैं, नहरों के साक्ष्य भी प्राप्त हो रहे हैं। इस आधार पर हम सहज ही अनुमान लगा सकते हैं कि हड़प्पा सभ्यता में जो कृषि व्यवस्था थी वो अपनी अच्छी अच्छी स्थिति में थी। ठीक है, ये आपका कृषि से संबंधित जो हमारा पॉइंट था वो कंप्लीट हो गया। अब हम वन बाय वन अपने कंप्लीट पॉइंट जो हमने आपको फर्स्ट स्लाइड में लिखवाए हैं आपका, जैसे सपोज करो आपका कृषि कंप्लीट हो गया, पशुपालन की क्या स्थिति थी हड़प्पा में हम वो देखेंगे, then व्यापार देखेंगे, then शहर, उसके बाद हम वन बाय वन सब चीजों को कवर करते हुए चलेंगे। नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं हम पशुपालन। पशुपालन से संबंधित क्या साक्ष्य प्राप्त हो रहे हैं और क्या अनुमान लगाया जा रहा है। ठीक है, देखो हड़प्पा से हमें काफी अधिक मात्रा में पशुओं से संबंधित साक्ष्य मिलते हैं, जैसे कि आपका हाथी, गैंडा, कुत्ता, बिल्ली, ऊंट से संबंधित साक्ष्य प्राप्त होते हैं।
अंदर एक काफी महत्वपूर्ण एमसीक्यू बन जाता है। क्वेश्चन में पूछ लेता है कि हड़प्पा वासियों को किन जानवरों के संबंध में नॉलेज थी, ज्ञान था या नहीं। ठीक है, वो आपको कुछ ऑप्शन दे देगा, सपोज करो कुत्ता, बिल्ली, ऊँट, पूछ लेगा कि ये इसका ज्ञान था या नहीं। तो इस चीज को लेकर आपको ध्यान रखना है कि आपको ये चीज मालूम होना चाहिए कि हड़प्पा वासी किस प्रकार के पशुओं से परिचित थे। ठीक है, इसके अलावा हमें लोथल प्लस मोहनजोदड़ो से संदिग्ध, इस चीज को नोट करना, आप संदिग्ध पॉइंट करना है इसको, संदिग्ध घोड़े की मिट्टी की आकृति, मिट्टी की आकृति प्राप्त हुई है। हालांकि हड़प्पा वासियों को घोड़े का ज्ञान था या नहीं, यह विषय अपवाद का है, नहीं, यह विषय अपवाद का है। तो इस प्रकार हम बता सकते हैं कि अगर यह अपवाद का है तो हड़प्पा वासियों को हम ये चीज मान के चलेंगे कि अगर यह विषय अपवाद का है तो हड़प्पा वासियों को घोड़े का ज्ञान नहीं था। इसके अलावा घोड़े से संबंधित जो साक्ष्य प्राप्त होते हैं हमें, सुतकोटदा, यह आपका गुजरात की साइट है, सुतकोटदा से हमें आपका घोड़े की हड्डी प्राप्त हो रही है। बट हड्डी तो प्राप्त हो रही है, घोड़े से संबंधित हमें कहीं ना कहीं थोड़े बहुत साक्ष्य मिलते हैं। बट इससे पहले भी आपका सीएससी यूपीएससी में आपका इस बात को डिनाई किया गया था कि आपका हड़प्पा वासियों को घोड़े से संबंधित ज्ञान था या नहीं। तो आपको ये चीज मान के चलना है कि घोड़े की नॉलेज हड़प्पा वासियों को नहीं थी। साक्ष्य कहाँ कहाँ से प्राप्त हो रहे हैं वो मैंने चीजें लिखवा दी, और किस प्रकार के जानवरों के संदर्भ में आपका हड़प्पा वासी नॉलेज रखते थे वो चीज लिखवा दी। तो यहाँ पर आपका कृषि पशुपालन खत्म होता है। अब देखते हैं हम शिल्प। शिल्प के अंतर्गत देखेंगे हम, शिल्प होता है आपका हस्तनिर्मित, हस्तनिर्मित जो भी आर्ट होती है हाथों से बनाई गई उसको शिल्प बोलते हैं। ठीक है, सपोज करो आपका हड़प्पा वासी विभिन्न प्रकार के शिल्पों से परिचित थे, विभिन्न प्रकार के शिल्पों से परिचित थे, जैसे कि आपका मिट्टी के बर्तन बनाना, धातु प्रसंस्करण। धातु प्रसंस्करण में जैसे कि आप तांबा देखते हो प्लस टीन, इन दोनों को मिक्स करके आपका तैयार किया जाता है कांसा, तो इसको बोल दिया जाता है धातु प्रसंस्करण। तो इसी को बोल दिया जाता है धातु प्रसंस्करण, because यहाँ पर तांबा प्लस टीन को मिलाकर कांसे का निर्माण किया जा रहा है। तो हड़प्पावासी आपका धातु प्रसंस्करण से परिचित थे, प्लस आपका मिट्टी के बर्तन बनाना, धातु की मूर्तियां, ठीक है। इसके अलावा ये जो परिचित थे आपका सोना, चांदी, तांबा, कांसा, ये कंप्लीट चीजें आपका हड़प्पा वासियों के शिल्प के प्रति इनकी जागरूकता को इंगित करता है, ठीक है। यहाँ पर देखने वाली बात यह है कि सोना, चांदी, तांबा, कांसे की तो नॉलेज है हड़प्पा वासियों को, बट यहाँ पे एक महत्वपूर्ण पॉइंट आता है आपका, लोहे का ज्ञान हड़प्पा वासियों को नहीं था। लोहे का ज्ञान जो आता है हमें वैदिक, उत्तर वैदिक टाइम आपका मिलता है हमें, यह है यूपी का एक अंतरी खेजा स्थल पड़ता है, यहाँ से हमें लोहे के प्रथम साक्ष्य देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो इस चीज को आपको पॉइंट करके चलना है कि हड़प्पा वासियों को लोहे का ज्ञान नहीं था, ठीक है। आगे देखते हैं आपका उपकरण। देखो हड़प्पा सभ्यता में जो आपका घातक हथियार होते हैं अपवाद स्वरूप ही प्राप्त होते हैं। इस आधार पर हम क्या कह सकते हैं कि जो हड़प्पा वासी, इस आधार पर अनुमान लगाया जा सकता है हड़प्पा वासी शांति प्रिय समाज को या समाज की ओर इशारा करते हैं, ठीक है। देखो घातक हथियारों की आपका जो भी हमें साक्ष्य प्राप्त होते हैं बहुत कम मात्रा में प्राप्त होते हैं हड़प्पाई स्थलों से, जिस आधार पर एक अनुमान लगाया जा सकता है कि जो हड़प्पाई समाज था वो शांति प्रिय समाज था। इसके अलावा आपका उपकरणों में देखेंगे मिट्टी, मिट्टी के खिलौने, बर्तन, मूर्तियां भी बड़ी संख्या में प्राप्त हो रही हैं।
ठीक है, बर्तन निर्माण जो था हड़प्पा सभ्यता में एक महत्वपूर्ण शिल्प था, इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण शिल्प था। बर्तनों पर चित्रकारी के साक्ष्य भी मिल रहे हैं हमें, चित्रकारी के साक्ष्य प्राप्त होते हैं, ठीक है। और इन बर्तनों पे जो था आपका लाल प्लस काला रंगों का यूज किया गया है। ठीक है, आपका जो बर्तन निर्माण हड़प्पा सभ्यता का एक महत्वपूर्ण शिल्प था और जिस पर हमें चित्रकारी के साक्ष्य भी मिलते हैं। और जो बर्तनों पे जो रंगों का यूज किया गया है, प्राकृतिक रंगों का, लाल और काला है। ठीक है, यहाँ पर हमारा शिल्प कंप्लीट हो जाता है। आगे देखते हैं हम, कुछ देख लेते हैं हम, जैसे कि आपका इनको जो कपास के साक्ष्य हैं, हड़प्पा वासियों को कपास का जो साक्ष्य प्राप्त हो रहा है वो मोहनजोदड़ो से प्राप्त हो रहा है। ठीक है, ये आपका कुछ फैक्ट है, इसको पॉइंट कर लेना। इससे अदर देखते हैं आपका लोथल से आपको हाथी दांत से निर्मित वस्तुएं, हाथी दांत से निर्मित वस्तुएं मिली है, कंघी मिली है हाथी दांत से निर्मित, हाथी दांत से निर्मित कंघी। ठीक है, इसके अलावा हड़प्पा वासियों जो थे आपका पकी ईंटों का यूज करते थे, पकी ईंटों का यूज, पकी ईंटों का इस्तेमाल करते थे। साथ ही इन ईंटों का जो अनुपात होता था लंबाई चौड़ाई सभी स्थलों पर समान है। ठीक है, इसके अलावा जो पक्की ईंटों का यूज कर रहे हैं हड़प्पावासी, इनके जो भी स्थल है आपका कोई 250 किलोमीटर दूर है एक दूसरे से, ठीक है, कोई 500 किलोमीटर दूर है, बट जो इनका ईंटों का जो आकार है, लंबाई और चौड़ाई, वो कहीं ना कहीं सेम है। तो इस आधार पर हम एक अनुमान लगा सकते हैं कि इनको कुछ वैज्ञानिक पद्धति रही होगी, जिस आधार पर ये अपनी ईंटों का जो भी आयाम होता था उसको निर्धारित करते थे। उसके अलावा वैज्ञानिक पद्धति रही होगी इनकी, वो इस चीज को भी इनकी करता है कि इनको धातु प्रसंस्करण की भी नॉलेज हो गई थी।
ठीक है, तांबा और टीन को मिला के हम कांसा बना रहे हैं। तो ये सारी चीजें इनके शिल्प के अंतर्गत समाहित होती है। इसके अलावा देखो हाथी दांत से आपका कंघी बनाई जा रही है लोथल में, ठीक है। इसके अलावा हम कपास के साक्ष्य देख रहे हैं मोहनजोदड़ो में, ठीक है। यहाँ पर देख रहे हैं कि हम मिट्टी से जो आपका अलग अलग तरह के शिल्प बनाए जा रहे हैं, ये सारे सभी आपका शिल्पकला के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। का जो शिल्प की नॉलेज थी काफी व्यापक थी। यहाँ पर यूज हाथी के दांत से कंघी का बनाना, कपास का इस्तेमाल, प्लस हम देख रहे हैं आपका कि ईंटों का यूज किया जा रहा है, और सभी का जो आयाम है, ठीक है, लंबाई और चौड़ाई है, वो सभी स्थलों पे समान रूप से विद्यमान है। तो इससे सहज अनुमान लगाया जा सकता है कि जो हड़प्पा वासियों की जो शिल्प से संबंधित नॉलेज थी वो काफी व्यापक स्तर पर थी, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है आप लोगों को? देखो कोई भी डाउट या क्वेश्चन नहीं रखना है आप लोगों को, जो मैं पढ़ा रहा हूँ वही पढ़ते हुए चलना है। नोट्स आपको टेलीग्राम पर हम प्रोवाइड करते हुए चलेंगे, किसी को उसके बाद भी कोई क्वेश्चन या डाउट रहेगा मैं अपना लास्ट में आपको नंबर प्रोवाइड कर दूंगा, आप मुझे किसी भी टाइम व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं, मुझे टाइम मिलते ही मैं आप लोगों की जो भी क्वेरी होगी उसको फुलफिल करूंगा, ठीक है। आगे देखते हैं हम अपना मोहर और मनके। देखो हड़प्पा सभ्यता का जो इतिहास जानने में आपका मोहर और मनकों का महत्वपूर्ण रोल है, ठीक है। ऐसा क्यों? Because जो मोहर और मनकों में बहुत सारी चित्रकारी की गई हुई है, ठीक है। सपोज करो आपका पशुओं के चित्र बनाए गए हैं, कहीं पर हमें नाव का चित्र मिलता है, ठीक है। और जो आपका हड़प्पा सभ्यता की जो आपका लिपि है, लिपि हम बाद में देखेंगे, बट मैं यहाँ बता दे रहा हूँ चित्राक्षर है, ठीक है। और सारे चित्र जो हमें देखने को मिल रहे हैं, बड़ी मात्रा में मनके और मोहर प्राप्त हुई है, और बड़ी मात्रा में जो भी हमें अलग अलग तरह की चित्रकारी देखने को मिलती है इन मनकों पर और आपका मोहरों पर, ठीक है। तो हड़प्पा सभ्यता के बारे में जानकारी का जो एक महत्वपूर्ण स्रोत है आपका मोहर और मनके हो जाते हैं। देखो अब मनके होता क्या है, मनके पहले तो मैं बता दूं, मोहर और मनके आपका सैलखड़ी के पत्थर से बनते हैं। सैलखड़ी पत्थर चूना पत्थर की तरह होता है, इसको घिसकर हम किसी भी रूप में या किसी भी आकार में ढाल सकते हैं, ठीक है। एक मुलायम पत्थर की तरह होता है सेलखड़ी। मनके होते हैं आपका एक तरह का प्रतीक चिन्ह, ठीक है। सपोज करो मनके हड़प्पावासी अपने पालतू पशुओं के गले में डाल देते थे, ठीक है, पशुओं की पहचान सपोज करो पशु को नंबर देने के लिए एक मनका उसके गले में टांग दिया किसी धागे से बांधकर, तो ठीक है, मनके आपका बहुत अधिक मात्रा में प्राप्त हो रहे हैं। इसका जो निर्माण होता था आपका सैलखड़ी के पत्थर से होता था, ठीक है, और जो मनकों का यूज होता था वो प्रतीक चिन्ह के रूप में होता था। इसके आगे देखते हैं हम हड़प्पाई काल के दौरान व्यापार। देखो आपका हमें जो साक्ष्य प्राप्त होते हैं उससे हमें आंतरिक एवं बाह्य व्यापार के साक्ष्य प्राप्त होते हैं। जा सकता है कि भाई इनका आंतरिक और बाह्य दोनों तरह का व्यापार होता था। बाह्य में हम देखेंगे हमें एक साक्ष्य प्राप्त होता है आपका मोसोपोटामिया, ठीक है, मोसोपोटामिया आपका इराक, पहले इसको बोलते थे मोसोपोटामिया। मोसोपोटामिया से हमें एक अभिलेख मिला है, अभिलेखीय साक्ष्य मिलता है। मोसोपोटामिया से प्राप्त अभिलेखीय साक्ष्य से ज्ञात होता है आपका दिलमुन, दिलमुन बोला जा रहा है यहाँ पर बहरीन, मगन बोला जा रहा है आपका ओमान, और मेलुआ बोला जा रहा है हड़प्पा के मध्य व्यापार को बताता है। ठीक है, मोसोपोटामिया से जो हमें अभिलेख प्राप्त हो रहा है उससे हमें जानकारी मिलती है कि हमें मोसोपोटामिया यानी कि इराक, दिलमुन यानी कि आपका बहरीन, आपका मेलुआ यानी कि हड़प्पा और आपका मगन यानी कि ओमान के मध्य व्यापार का साक्ष्य जो हमें प्राप्त होता है वो मोसोपोटामिया के एक अभिलेख में हमें प्रमाणित होता है। ठीक है, इस आधार पर हम कह सकते हैं कि आपका जो व्यापार हो रहा है वो आपका बाह्य व्यापार था और काफी दूर दूर तक हड़प्पा सभ्यता में व्यापार किया जाता था। सपोज करो भारतीय उपमहाद्वीप कहाँ पर है और मोसोपोटामिया कहाँ है। मोसोपोटामिया के अभिलेख से हमें हड़प्पा सभ्यता के बारे में जानकारी मिल रही है। का जो व्यापार था वो काफी व्यापक पैमाने पर फैला हुआ था। इसके अलावा हम देखते हैं जो हड़प्पा सभ्यता में टीन का व्यापार होता था या टीन प्राप्त होती थी वो आपका अफगान से होता था। सोना जो हड़प्पा वासी प्राप्त करते थे आपका कर्नाटक से, तांबा जो प्राप्त करते थे आपका राजस्थान, खेतड़ी की खान हो गया। इसके अलावा आपका सेलखड़ी जो मिल रही है हमें इसके अलावा एक धातु थी आपका लाजवर्द मणि, मनकी की टाइप की थी ये आपका बदख्शा से मिल रहा है हमें, अफगानिस्तान का एरिया बदख्शा का, ठीक है। ये इनका व्यापारिक बिखराव दिखाता है, व्यापारिक बिखराव या व्यापार का जो विस्तार है आपका। देखो टीन ये अफगान से प्राप्त कर रहे हैं, सोना कर्नाटक से, तांबा राजस्थान से, सेलखड़ी आपका राजस्थान एमपी से, और आपका जो लाजवर्द मणि है ये आपका बदख्शा थे। जो इनका व्यापार एक लार्ज स्केल पर फैला हुआ था, ठीक है। तो इनके व्यापार के बारे में हम यहाँ पर कंप्लीट नॉलेज ले ली। इसके अलावा तक क्लियर है, आगे हम इनका देख लेते हैं परिवहन के क्या साधन थे इनका। देखो परिवहन के लिए आपका थल प्लस जल दोनों का उपयोग किया जाता था, दोनों का प्रयोग, ठीक है। थल के रूप में तो आपका व्यापार होता था, क्योंकि आपका जो हमें आपका दैमाबाद से एक कांसे का रथ प्राप्त हुआ है, कांसे का रथ जिसे एक नग्न व्यक्ति चला रहा है, नग्न व्यक्ति चला रहा है, ठीक है। कांसे का जो रथ है इसमें दो बैल के जोड़े लगे हुए हैं, दो बैल, ठीक है, दो बैल हैं इसमें, ठीक है। और इसको जो चला रहे हैं एक व्यक्ति चला रहा है। इससे क्या हमें अनुमान लगा सकते हैं कि ठीक है थल मार्ग का यूज हम अपने परिवहन में करते थे और जो आपको पशुओं को गाड़ी खींचने के रूप में यूज करते थे। इसके अलावा हम देखते हैं आपका जलीय, जो इनका जलीय परिवहन था वो आपका लोथल से प्रमाणित होता है। लोथल से हमें डॉकयार्ड के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं, यानी कि आप इसको इस तरह समझ सकते हो कि पोर्ट, ठीक है, डॉकयार्ड के साक्ष्य प्राप्त होते हैं, ठीक है। तो परिवहन में हम देख लिया, हमने कंप्लीट कर लिया आपका थल के साक्ष्य हमें दैमाबाद से मिल रहे हैं कि भाई थल से परिवहन होता था। उसके अलावा लोथल में हमें डॉकयार्ड के प्रमाण मिले हैं, यानी कि अनुमान लगाया जा सकता है कि जल और थल परिवहन का दोनों तरह से यूज किया जाता था आपका। इसके अलावा हम देख लेंगे यहाँ पर सिक्का। देखो सिक्के से संबंधित ज्ञान हड़प्पा वासियों को था नहीं, इससे संबंधित अभी तक कोई साक्ष्य नहीं प्राप्त हुए हैं हमें, ठीक है। तो यहाँ हम लिख देंगे सिक्के से संबंधित ज्ञान हड़प्पा वासियों को नहीं था। इसके अलावा जो हमारा पॉइंट रह गया शहरीकरण आपका, देखो भारतीय उपमहाद्वीप में जो था आपका hadapa sabhyata, हड़प्पा सभ्यता प्रथम शहरीकरण का प्रतिनिधित्व करता है। इसे कांस्य युगीन सभ्यता भी कहीं कहीं बोल दिया जाता है, because यहाँ पर सर्वप्रथम टीन प्लस तांबे का यूज करके कांसे का निर्माण किया गया। ठीक है, सभ्यता भी कहा जाता है। ठीक है, यहाँ पर हमने देखा कि हमारा जो अर्थव्यवस्था वाला पोर्शन है ये कंप्लीट हमने कवर कर लिया। इसमें हमने पशुपालन, आपका कृषि, व्यापार, परिवहन, शिल्प, सिक्का और आपका जो शहर से रिलेटेड जो भी नॉर्मल नॉर्मल पॉइंट्स थे हमने कंप्लीट कर लिया। जो शहरों की जो नगरीकरण की एक स्पेशल फीचर्स थे वो हम किसी अलग टॉपिक में देखेंगे। आप लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है कि आप मेरे साथ साथ पढ़ते रहें, ठीक है। और जो भी क्वेश्चन, कोई भी डाउट या कोई भी क्वेरी है, आप लोग मुझे telegram channel के माध्यम से मुझे या मेरे व्हाट्सएप नंबर के माध्यम से मुझे बता सकते हो, ठीक है। ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है। किसी को किसी भी प्रकार की कोई भी समस्या आती है लेक्चर को लेकर, वो मुझे डायरेक्ट मैसेज कर सकता है व्हाट्सएप पर। तो हमारा जो लेक्चर था कंप्लीट हुआ है, बाकी हम अपने जो भी हमारा अभी आगे का पोर्शन बचा हुआ है वो हम इससे अलग वीडियो में देखेंगे, ठीक है। I hope यहाँ तक चीज़ें आप लोगों को समझ में आ रही होगी। और जो भी मेरे साथ मेहनत कर रहा है वो प्लीज़ साथ साथ रहें, अपना पढ़ाई करते हुए चलें। जो भी मैं पढ़ा रहा हूँ यहाँ पर उससे रिलेटेड नोट्स अपना मेंटेन करते हुए चले। और किसी भी प्रकार की क्वेश्चन या किसी भी प्रकार का डाउट होता है, मैंने अपना नंबर यहाँ पे नोट करवा दिया आप लोगों को, मुझे डायरेक्ट व्हाट्सएप कर सकते हो। बाकी मैं अपना बेस्ट देने का प्रयास कर रहा हूँ फ्रेंड्स, ठीक है। I know थोड़ी बहुत प्रॉब्लम आ रही होगी आप लोगों को मुझे समझने में, बट धीरे धीरे वो चीज़ें भी रिसोल्व हो जाएगी। Because अभी मैंने कुछ दिन ही हुए हैं मुझे टीचिंग लाइन में आए हुए, तो मैं धीरे धीरे चीज़ें सीख रहा हूँ। और सबसे मेन बात, जैसे कि मेरे पास लास्ट डे कुछ 2 से 3 बच्चों का फ़ोन आया था, वो मेरी वॉइस क्वालिटी प्लस आपका पीपीटी क्वालिटी और इमेज क्वालिटी को लेकर कुछ डिस्कस कर रहे थे, ठीक है। मैंने उनको वहाँ तो क्लियर कर दिया था, बट मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि मेरे पास अभी जो सेटअप है मेरे पास काफ़ी लो क्वालिटी का है, तो मैं उसी को किसी प्रकार यूज़ कर रहा हूँ। कुछ दिन तक ऐसा ही चलेगा, ठीक है। अगर आप लोगों का सपोर्ट रहा तो आगे हम फिर अपना सेटअप भी अपना एक न्यू सेटअप रेडी करेंगे, ठीक है, जिससे हमारी टीचिंग क्वालिटी में भी इम्प्रूवमेंट आएगा और आप लोगों को भी थोड़ी हेल्प मिलेगी, ठीक है। आज के लिए फिर इतना ही, ठीक है। Thank you.